अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। Welcome back to my channel. आज मैं आपसे अपना समर का व्लॉग शेयर करूँगी। मेरा ये फ़र्स्ट व्लॉग है समर का। जब हम इस संडे को बाहर गए हैं तो पता चला है कि काफ़ी गर्मी जो है वो स्टार्ट हो गई है, वरना तो वेदर बहुत अच्छा था। बस यहाँ पर मैंने नाश्ता किया था और नाश्ते के बाद फिर मैं किचन में आ गई थी और अपने काम जो है वो स्टार्ट कर दिए थे। यहाँ पर मैं डिटॉक्स ड्रिंक बना रही थी, ये स्पेशल समर में ही बनता है और ये सेम ड्रिंक मैं विंटर में भी पीती हूँ और विंटर में इसको गर्म करके पीना होता है और समर में है जो इसको ठंडा पीना होता है। तो ठंडा मतलब इसको जो है ना वो जग में डाल के हमने रख देना है, कुकुम्बर, लेमन और मिंट को। यहाँ पर मैंने एक जग पानी लिया था, इसमें जो है मैंने आधा पानी ठंडा डाला है और आधा रूम टेम्परेचर डाला है। सारी चीज़ें इसके अंदर डाल के इसको मैं रख दूँगी। एक से डेढ़ घंटा इसको रख देना है और उसके बाद इसको आप यूज़ करें। इसका जो सारा फ्लेवर होता है वो पानी में आ जाता है और इसका खुशबू और टेस्ट दोनों बहुत ही अच्छे होते हैं। और समर के लिए, आ, समर में तो ये हमारी बॉडी के लिए बहुत अच्छा है। यहाँ पर मैं पहले दूध बॉयल होने के लिए रख रही थी। आज मैं आप लोगों से बहुत ही मज़े की मैंगो की रेसिपी शेयर करूँगी। आप नॉर्मल रूटीन में भी इसको खा सकते हैं। अगर आप डाइट पर हैं, डाइट करना चाह रहे हैं तो फिर तो आपके लिए बहुत ही बेस्ट है ये रेसिपी। और यहाँ पर जो है ना मैंने जो अपना ड्रिंक बनाया था इसको भी एक से डेढ़ घंटा हो गया था। तो बस मैं ये पीने के लिए जा रही थी कि बाहर बैठ के थोड़ा सा रेस्ट कर लूँ और उसके बाद फिर मैं आके अपनी जो है वापस सब्ज़ी कट करने लग गई थी, क्योंकि फिर लंच की भी तैयारी करनी होती है। और जो मॉर्निंग का टाइम होता है ना ये इसी तरह से बिज़ी होता है। आज मैं बनाऊंगी खड़ी खड़ी भिंडी। तो यहाँ पर भिंडी को मैंने मोटा मोटा ही काटा था, ज़्यादा बारीक मैंने नहीं काटा था। और भिंडियाँ काटने के बाद यहाँ पर मैं हरी मिर्च को कट कर रही थी और ये मोटी वाली हरी मिर्च है तो यहाँ पर मैंने दो लिए हैं। और ये ना बिल्कुल भी तीखी नहीं होती हैं, पर इनका जो फ्लेवर होता है ना वो बहुत अच्छा आता है। और भिंडियों में तो वैसे भी जितना आप ज़्यादा हरी मिर्च डालें ना उतनी ही मज़े की भिंडियाँ बनती हैं। गर्मियाँ आएँ और घर में भिंडी ना बने ऐसा हो ही नहीं सकता। भिंडी तो वैसे भी मुझे बहुत पसंद है और गर्मियों में तो कुछ ज़्यादा ही दिल करता है भिंडी खाने का। तो यहाँ पर मैंने ऑयल डाल दिया था कढ़ाई में के साथ साथ जो है वो मैं भिंडियों को रख दूँ फ्राई होने के लिए। और मैं भिंडी चिकन या जब भी बनाती हूँ तो पहले मैं भिंडी को फ्राई कर लेती हूँ और इस तरह से फिर मैं बाद में चिकन का मसाला बना के तो फिर भिंडी को डालती हूँ और मुझसे इसी तरह से ठीक बनती है।
तो भिंडी को मैंने यहाँ पर फ्राई करने के लिए रख दिया है और फ्लेम को यहाँ पर मैंने हाई किया हुआ है और इसके अंदर मैंने डाल दिया है नमक। और बचपन में मुझे याद है कि मुझसे भिंडी बिल्कुल भी अच्छी नहीं बनती थी, या तो फिर वो सारी उसकी लेस निकल आती थी या तो फिर सारी भिंडियाँ मुझसे टूट जाती थी। अब तो मैं बहुत अच्छा भिंडी का सालन बना लेती हूँ और वक्त के साथ साथ फिर इंसान सीख ही जाता है सारी चीज़ें। और यहाँ पर दूध भी ठंडा हो गया था तो इसके ऊपर मैं निकाल रही थी मलाई। अच्छा, जब भी मैं दूध बॉयल करती हूँ ना, जो उसके ऊपर मलाई होती है वो मैं निकाल लेती हूँ फेस पर लगाने के लिए, क्योंकि मेरी स्किन ड्राई है तो फिर मैं मलाई जो है वो अपने फेस पर यूज़ कर लेती हूँ। ये मैंने डेढ़ पाव जो है वो दूध को बॉयल किया था, तो इसके अंदर जो है मैं पाँच चम्मच भर के चिया सीड्स के डाल दूँगी। अच्छा, जो पहले वाला पड़ा था पहले मैंने वो डाला है, मतलब वो एक चम्मच से ऊपर था, तो चार चम्मच जो है ना मैंने भर के इसके अंदर और चिया सीड्स के डाल दिए थे। तो इसको जो है वो अच्छे से मिक्स कर लेना है और वैसे भी ये दस से पंद्रह मिनट में जो है वो फूल जाते हैं। अच्छा, इनको मैं सर्दियों में भी यूज़ करती हूँ और गर्मियों में तो ये मस्ट फिर यूज़ होते हैं। तो इसको मैं जार में डाल के फ्रिज में रख दूँगी, जब ये अच्छे से ठंडे हो जाएंगे तो फिर उसके बाद इसको यूज़ करना है। और ये जो रेसिपी मैं बना रही हूँ ना उसमें ये ठंडे ही अच्छे लगते हैं। यहाँ पर मैंने जिस ऑयल में भिंडी फ्राई की थी तो उसी के अंदर मैंने एक अदरक लहसुन की क्यूब्स डाल दी है और आधा किलो इसमें मैंने चिकन डाल दिया है। और चिकन की अच्छे से भुनाई कर लूँगी और जब चिकन का कलर जो है वो चेंज हो जाएगा तो उसके बाद फिर इसमें स्पाइसेस डाल दूँगी। आज का जो मेरा व्लॉग है ना वो बहुत ही स्पेशल है, क्योंकि एक तो मेरा ये समर का फर्स्ट व्लॉग है और इस व्लॉग पर ना मैंने बहुत मेहनत की है और बहुत मेहनत से मैंने ये व्लॉग बनाया है। तो प्लीज़ आप लोगों से रिक्वेस्ट है, जो भी मेरे चैनल पर नए आते हैं तो वीडियो को लाइक कर दिया करें और साथ में चैनल को भी सब्सक्राइब कर दिया करें ताकि आगे आपको इसी तरह की मज़े मज़े की वीडियो देखने को मिलती रहें। और यहाँ पर चिकन जो है वो अच्छे से फ्राई हो गया था तो इसके अंदर मैंने लाल मिर्च डाल दी थी, हल्दी डाल दी है और इसमें हाफ़ चम्मच जो है वो मैंने ज़ीरा पाउडर डाल दिया है और साथ ही इसमें डाल दिया है नमक। और नमक मैंने अभी थोड़ा सा ही डाला है क्योंकि भिंडी में भी नमक था और बाद में फिर मैं टेस्ट करके और डाल दूँगी। तो मसालों की मैंने अच्छे से भुनाई कर ली थी, तो इसके अंदर फिर मैंने प्याज डाल दिया है और साथ में हरी मिर्च डाल दी है। तीन बड़े साइज़ के इसके अंदर मैं टमाटर कट करके डाल दूँगी और भिंडी में टमाटर ना मैं लंबे साइज़ के कट करती हूँ और मुझे इसी तरह से भिंडी में टमाटर अच्छे लगते हैं। टमाटर डालने के बाद इसको मैंने कवर कर दिया है। छः से सात मिनट मैं कवर करके चिकन को पका लूँगी। जो टमाटर का पानी होगा ना उसी में चिकन अच्छे से गल के सॉफ्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर मैं जल्दी से गूंद लूँगी आटा, क्योंकि फिर सालन बनने के बाद रोटी की बारी होती है, तो उतनी देर में मैं आटा गूंद लूँगी और जब तक जो है वो मेरा सालन भी रेडी हो जाएगा।
तो आटे में मैंने थोड़ा सा ऑयल डाल दिया है और इस तरह से फिर रोटी आपकी सॉफ्ट बनती है। तो इसके अंदर मैं डाल दूँगी नमक और आटा भी हमारा कितना होता है, तीन रोटियों का मैं आटा गूंदती हूँ, दो उसी टाइम बना लेती हूँ और एक फिर रात में बना के बच्चों को दे देती हूँ। आटा मैंने यहाँ पर गूंद के प्लेट में निकाल लिया था और साथ ही मैंने नीचे का कैबिनेट खोला हुआ था क्योंकि इसमें कुछ गिरा हुआ था और इसको मुझे करना था साफ़। तो मैंने कहा फिर ये मुझे भूल जाएगा, इसलिए मैंने इसको खोला हुआ था कि मैं आटा गूंदने के बाद फ़ौरन इसको साफ़ कर लूँगी, क्योंकि उस टाइम मैं आटा गूंदने लगी थी तो मैंने कहा हाथ गंदे हो जाएंगे, तो आटा गूंदने के बाद मैं इसको साफ़ कर लूँगी। तो हाथ के हाथ मैंने कैबिनेट भी साफ़ कर दिया था। तो यहाँ पर मैं अभी चेक कर रही थी सालन को। चिकन जो है ना वो यहाँ पर तकरीबन सॉफ्ट हो चुका था और पानी जो थोड़ा बहुत था वो मैंने हाई फ्लेम करके इसको अच्छे से ड्राई कर लिया था, इसकी भुनाई कर ली थी चिकन की। तो अभी इसके अंदर मैंने थोड़ा सा साबुत धनिया डाल दिया है रोस्ट किया हुआ। तो चिकन यहाँ पर मैंने अच्छे से भून लिया था और तो अभी इसके अंदर मैंने डाल दी हैं फ्राई की हुई भिंडियाँ और भिंडियों को अच्छे से मिक्स कर लूँगी और उसके बाद इनको अच्छे से सात मिनट कवर करके पका लूँगी ताकि भिंडियाँ सॉफ्ट भी हो जाएँ और जो मसाला है ना चिकन का वो भी भिंडियों में आ जाए। भिंडियाँ यहाँ पर बन के तैयार हो गई हैं तो इसके ऊपर मैं हरा धनिया डाल दूँगी। और एक हफ़्ता पहले ही ना मेरी छोटे भाई से बात हो रही थी तो अम्मी ने भिंडियाँ बनाई हुई थी, तो वो कह रहा था कि मुझे भिंडियाँ पसंद नहीं आई हैं तो मैं आपके हाथ की भिंडियों को ना बहुत ही मिस कर रहा हूँ। तो यहाँ पर ये है फाइनल लुक भिंडियों की। और साथ ही फिर मैंने गर्मा गर्म रोटियाँ बना ली थी। मैंने अपने लिए रोटी बनाई थी सूखी और बच्चों के लिए पराठा बना लिया था क्योंकि लंच का भी टाइम हो गया था। हमारे घर में ना बच्चों के लिए अलग से कुछ भी नहीं बनता है, जो घर में बना होता है मैं वही कोशिश करती हूँ, बच्चों को भी वही खिलाती हूँ ताकि फिर बच्चे आगे बड़े होके ना फिर उनकी यही फरमाइश होती है कि हमारे लिए अलग से कुछ बने। और जो भी घर में बना होता है ना तो मैं वही बच्चों को खिलाने की कोशिश करती हूँ और बच्चे खा भी लेते हैं। तो लंच करने के बाद फिर मैं किचन में आ गई थी। यहाँ पर मैं बना रही थी मैंगो पुडिंग। तो उसके लिए मैंने दो मैंगो लिए थे और साथ में मैंने ले लिए थे चिया सीड्स जिनको मैंने सुबह में भिगो के रख दिया था। अच्छा, ये ना लास्ट समर में मेरे हस्बैंड लेके आते थे और लुलु मेरे ख्याल से जाते थे तो वहाँ से लेके आते थे। तो आज ना मैंने कहा उसी तरह से मैं ट्राई करती हूँ, तो अब देखते हैं कि ये किस तरह से बनता है। इसी तरह से मैंने सारे मैंगो को कट कर लिया है छोटे छोटे पीसेस में। तो ये जो है ना इसी तरह पीसेस में ही मैंगो चाहिए, तो इसको मैं डाल दूँगी ग्लास में। अच्छा, इसके जो कट है ना मैंगो के, अगर आप नीचे तक गहरे गहरे लगाएंगे ना तो फिर ये आराम से स्पून की मदद से निकल आया था मैंगो। तो मैंगो मैंने दोनों ग्लासेस में डाल दिया था। तो इसके अंदर जी मैं डाल दूंगी अभी ये चिया सीड्स जिनको मैंने सुबह में भिगो के रखा था और ये अच्छे से ठंडे भी हो गए थे और फूल भी चुके थे। और ये मैंने ना खाने के जो चम्मच होते हैं ये पाँच चम्मच लिए थे और ये देखें फूल के कितने ज़्यादा हो गए हैं।
पाँच चम्मच मैंने एक ग्लास में डाले थे और पाँच चम्मच जो है वो मैंने दूसरे ग्लास में डाले हैं चिया सीड्स के। और इसके ऊपर मैंने डाल दिया है हनी, और हनी मैंने थोड़ा सा ही डाला है फ्लेवर के लिए। तो इसके ऊपर मैं ड्राई फ्रूट डाल रही हूँ। ड्राई फ्रूट में जो भी आपको पसंद हो आप वो डाल रहे हैं। मैंने इसके ऊपर काजू और बादाम डाला है। तो इसके ऊपर फिर मैं और मैंगो की लेयर डाल दूँगी और ये मज़ेदार सी मैंगो फूडी बन के तैयार हो जाएगी। अच्छा, आप अगर मीठा खाना पसंद करते हैं तो आप जब चिया सीड्स को भिगोएँ तो इसके अंदर आप चीनी डाल दें, तो इससे फिर जो है ना ये आपके चिया सीड्स में मीठे का फ्लेवर आ जाएगा। तो यहाँ पर जी ये फूडी बन के हो गई थी तैयार। तो इसको जी हम करेंगे इंजॉय। और एक मैंने अपनी बनाई थी और एक बनाई थी हस्बैंड की। हस्बैंड भी अभी आने वाले थे तो मैंने जल्दी से बना ली थी। मैं यहाँ पर अपनी फुडिंग को एंजॉय कर रही थी और साथ में बच्चे भी आ गए थे। छोटे को तो पसंद आया था, छोटा हर चीज़ साथ में खा लेता है। बड़े को पसंद नहीं आया था, बड़े ने सिर्फ मैंगो खाया था। ये था जी मेरा आज का व्लॉग। I hope कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।